स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर। इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं आप अपने असाइनमेंट का स्टेटस किस प्रकार से चेक कर सकते हैं। यदि आपने अपना असाइनमेंट सबमिट कर दी है और सबमिट करने के बाद भी आपके असाइनमेंट का स्टेटस not record found बता रहा है या फिर not updated बता रहा है या फिर कोई भी डिटेल ओपन होकर नहीं आ रहा है, तो इस सिचुएशन में आपको क्या करना होता है और असाइनमेंट सबमिट करने के बाद आपको एक स्लिप दिया जाता है, उस स्लिप का आप क्या करेंगे। आज के इस वीडियो में आपको असाइनमेंट से रिलेटेड सभी इन्फॉर्मेशन जानने को मिल जाएगा। तो यदि आप IGNOU के स्टूडेंट हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। वीडियो को बिना स्किप किए शुरू से एंड तक देखते रहिए ताकि आपको जो है सही सही इन्फॉर्मेशन मिल सके। और चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ज़रूर ऑन कर लीजिएगा ताकि IGNOU के सभी अपडेट आपको सबसे पहले मिल सके। तो चलिए शुरू करते हैं। तो इस वीडियो में हम आपको असाइनमेंट का स्टेटस दो तरीके से चेक करके बताएंगे। तो सबसे पहले आपको इस वाले वेबसाइट पे आ जाना है। इस वेबसाइट का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर अपना इनरोलमेंट नंबर डालना है और उसके बाद यहाँ से आपका जो भी प्रोग्राम है आप अपना प्रोग्राम यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद इस प्रकार का कैप्चा कोड आएगा जिसको आप यहाँ पर डाल देंगे और सभी डिटेल्स डालने के बाद यहाँ सबमिट पर आप क्लिक करेंगे। पेज रिफ्रेश होगा, आप थोड़ा सा वेट कर लेंगे। उसके बाद इस प्रकार से आपका सभी डिटेल ओपन होके आ जाएगा। तो यहाँ पर आपको नीचे करना है। तो यहाँ पर आपको इस प्रकार से कई ऑप्शन देखने को मिल जाएगा जैसा कि अभी आप यहाँ पर देख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिख जाएगा असाइनमेंट सबमिशन स्टेटस, इस पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर इस प्रकार से जो है आपके असाइनमेंट का डिटेल ओपन होके आ जाएगा। तो यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पे इस प्रकार से असाइनमेंट लिखा हुआ आ जाएगा और यहाँ पे जो आपका जो भी प्रोग्राम है, जो भी कोर्स है, यहाँ पे आपका कोर्स का कोड आ जाएगा और यहाँ पे आपका सेशन भी इस प्रकार से आपको देखने को मिल जाएगा। और यहाँ पर स्टेटस में आप देख सकते हैं check grade card status for detail और यहाँ पर आपको डेट भी देखने को मिल जाएगा आपका असाइनमेंट जो है कब सबमिट हुआ है। तो यहाँ पे इस प्रकार से जो है आप अपने असाइनमेंट का डिटेल्स चेक कर सकते हैं। आपको आपके असाइनमेंट में कितना मार्क्स दिया गया है इसका इन्फॉर्मेशन भी आप चेक कर सकते हैं। तो उसके लिए आप बैक आएंगे और यहाँ पर आपको दिख जाएगा ग्रेड कार्ड, इस पर आप क्लिक कर देंगे तो यहाँ पर इस प्रकार से इंटरफेस आ जाएगा। आपको नीचे करना है तो यहाँ पर इस प्रकार से आपको देखने को मिल जाएगा जैसा कि अभी आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो यहाँ पर आपके जो है कोर्स का कोड आ जाएगा इस प्रकार से और यहाँ पर आपका असाइनमेंट का कितना मार्क्स मिला है आपको यहाँ पर इस प्रकार से देखने को मिल जाएगा जैसा कि अभी आप यहाँ पर देख सकते हैं। और यहाँ पे थ्योरी में आपको कितना मार्क्स मिला है ये भी आप यहाँ से देख सकते हैं। और यहाँ पे एक not completed दिखा रहा है तो यहाँ पे जो है थ्योरी में आपको कम मार्क्स मिले होंगे तो यहाँ पे आपको इस प्रकार से not completed दिखाएगा। तो इसका एग्जाम जो है आपको दोबारा से देना होता है। तो यहाँ से आप जो है अपने असाइनमेंट का नंबर भी चेक कर सकते हैं किस असाइनमेंट में आपको कितना मार्क्स मिला है। उसके बाद एक और तरीका है जिसके माध्यम से आप अपने असाइनमेंट का स्टेटस देख सकते हैं। तो चलिए ये भी हम देख लेते हैं। उसके लिए आप गूगल पर आएंगे और गूगल पर टाइप कर देंगे IGNOU assignment status. तो यहाँ पर इस प्रकार से पहला ही वेबसाइट आ जाएगा, इसको आप ओपन करेंगे।
और यहाँ पर आपको अपना इनरोलमेंट नंबर डाल देना है और यहाँ पर आपको दिख जाएगा इंटर प्रोग्राम कोड। तो इस पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको सभी प्रोग्राम का नाम देखने को मिल जाएगा। आपका जो भी है यहाँ से आप सेलेक्ट कर लेंगे इस प्रकार से और यहाँ सबमिट पर क्लिक कर देंगे। तो यहाँ पर इस प्रकार से जो है आपके असाइनमेंट का सभी डिटेल्स ओपन होके आ जाएगा, जैसा कि अभी आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो यदि आपका असाइनमेंट सबमिट नहीं है तो यहाँ पे आपको बता देगा कि अभी आपके असाइनमेंट के साथ जो है क्या प्रोसेस चल रहा है। और बाई चांस किन्हीं कारणों की वजह से आपने अपना असाइनमेंट स्टडी सेंटर में सबमिट कर दिया है और यहाँ पे कोई भी डिटेल ओपन होके नहीं आ रहा है या फिर नोट रिकॉर्ड फाउंड बता रहा है या फिर not updated बता रहा है, तो इस सिचुएशन में आपको ये करना है कि जब आप असाइनमेंट सबमिट करते हैं तो आपको असाइनमेंट का एक स्लिप दिया जाता है जो कि कुछ इस प्रकार से होता है। तो इस स्लिप को आपको लेना है और आपका जो भी स्टडी सेंटर है वहाँ पर जाना है और वहाँ पे आपको बताना है कि अभी हमारे असाइनमेंट का स्टेटस ये बता रहा है, तो इस सिचुएशन में हमें क्या करना चाहिए, हमारा अभी तक जो है असाइनमेंट अपडेट क्यों नहीं हुआ है। तो यदि यहाँ पर आपके असाइनमेंट का स्टेटस ओपन होके नहीं आता है तो सबसे पहले आपको जो है आपके स्टडी सेंटर पर जाना है, वहाँ से आपको पता करना है और वहाँ से आपको पूरा इन्फॉर्मेशन नहीं मिलता है तो आपको जो है रीजनल सेंटर पर जाना पड़ेगा और असाइनमेंट का डिटेल आपको वहाँ से पूछना पड़ेगा। और नहीं तो आप चाहे तो IGNOU के हेल्पलाइन नंबर पे भी फ़ोन करके कॉल करके पूछ सकते हैं। और आप में से ऐसे कितने स्टूडेंट हैं जिनका नो रिकॉर्ड फाउंड बता रहा है या फिर not updated बता रहा है या फिर कोई भी डिटेल ओपन होकर नहीं आ रहा है, तो आप जो है कमेंट बॉक्स में हमें बता सकते हैं। तो यहाँ पर इस प्रकार से आप अपने असाइनमेंट का स्टेटस चेक कर सकते हैं। इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और इसी प्रकार के और भी अपडेट के लिए इस चैनल के साथ बने रहे। जब तक के लिए bye bye and take care.